हेलो नमस्कार friends, Manoj Rohit Singh, you are watching my official YouTube channel battle for SSC for better options. UP BEd प्रवेश परीक्षा 2021 के लिए हम लोग सामान्य हिंदी का प्रैक्टिस लगा रहे थे। फिलहाल अभी हम लोग थ्योरी पढ़ रहे हैं और इसमें हम लोग एमसीक्यू लगाएंगे, ठीक है, प्रीवियस ईयर एमसीक्यू। तो इसका दो पार्ट ऑलरेडी कंप्लीट कर चुका हूँ रस का, जिसमें पार्ट वन पार्ट टू आपका थ्योरी पे निर्धारित है और पार्ट थ्री और पार्ट फोर आपका एमसीक्यू करवा देंगे, ठीक है। तो जितने भी प्रीवियस क्वेश्चन हैं वो सौ प्रीवियस क्वेश्चन आपको कंप्लीट हो जाएगा। इसमें से इससे बाहर आपका क्वेश्चन नहीं जाने वाला है, ठीक है। तो आपकी एटलीस्ट दो मार्क्स डिपेंड करता है आपके सेट में, अगर चार नंबर का आता है तो फिर चार नंबर भी आपको मिल सकता है और दो नंबर का आएगा तो दो नंबर मिल जाएगा, ठीक है। स्टार्ट करते हैं आज का सेशन और चलिए स्टार्ट करते हैं और बताइए, शांत रस का अस्थाई भाव क्या है? वैराग्य, क्षमा, दया, निर्वेद। क्या होता है राइट आंसर? निर्वेद, ठीक है। ऑप्शन डी आपका करेक्ट है, ठीक है। आई होप आपने पहला पार्ट देखा होगा और आपने याद किया होगा, ठीक है। क्योंकि देखो सबसे ज़्यादा अगर पूछता है ना एग्जाम में तो अस्थाई भाव ही पूछेगा, सबसे ज़्यादा अस्थाई भाव। तो आपको नौ ग्यारह आपके रस हैं, उनके अस्थाई भाव को आपको आपकी फिंगर टिप पे याद होना चाहिए। जैसे कि इस क्वेश्चन का बात है, किस रस का अस्थाई भाव रति है? तो देखिए श्रृंगार रस का अस्थाई भाव रति होता है और भक्ति रस का भी अस्थाई भाव रति होता है। मतलब आपका ए बी दोनों सही है, इट मीन्स आपका ऑप्शन सी पे आपको करेक्ट करना है। ये भी याद रखना है आपको, क्योंकि सबको पता है श्रृंगार रस का अस्थाई भाव रति होता है, तो ये भी याद रखिए कि भक्ति रस का अस्थाई भाव भी रति होता है। मतलब ए बी आपका दोनों ऑप्शन करेक्ट है, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं, हिंदी काव्य रसों की कुल संख्या कितनी है? हिंदी काव्य में रसों की कुल संख्या कितनी है? देखिए डियर, वैसे तो नौ है, तो नौ के हिसाब से तो आपका ऑप्शन सी करेक्ट है, लेकिन अगर एग्जाम में आपके चार ऑप्शंस में ये नौ ऑप्शन ना हो और ग्यारह हो तो आपको ग्यारह भी सही करना है। लेकिन जब इस तरीके से आपका ग्यारह और नौ दोनों हो तो फिर नौ आपका ऑप्शन करेक्ट होता है, ठीक है। ओके, नाउ मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये आपकी कुछ उदाहरण है। निश्चर हीन करहु मही, भुज उठाई पन कीन, सकल मुनि के आश्रमन, जाई जाई सुखदीन। उपयुक्त उदाहरण में किस रस की निष्पक निष्पत्ति हुई है? देखिए काफ़ी आसान है और ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन आपका एसआई में आया था, यूपी एसआई में आया था, तो मैं वही सारे क्वेश्चन आपको करवाऊंगा जो कि आपके एग्जाम में आया हुआ है। यह एक आपका वीर रस है, ठीक है, वीर रस है, क्लियर है। नेक्स्ट देखते हैं।
ऑप्शन नंबर ए शांत रस, ठीक। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका, शांत रस। आठ नंबर। नाउ मूव करते हैं, सभी क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। रौद्र रस का अस्थायी भाव क्या होता है? क्रोध, शोक, भय, विस्मय। रौद्र रस, रौद्र रस का अस्थायी भाव होता है, क्या होता है? क्रोध, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं, शोक किस रस का अस्थायी भाव है? अभी हमने किया था, शोक जो है किस रस का अस्थायी भाव है? शोक, शोक करुण रस का अस्थायी भाव है। करुण रस का अस्थायी भाव क्या है? शोक है। नेक्स्ट देखते हैं, किस रस को रसराज कहा जाता है? किस रस को रसराज कहा जाता है? किसको कहते हैं? श्रृंगार रस को, ठीक। आइए नेक्स्ट देखते हैं, अब लो नशानी अब ना नशे हो में कौन सा रस है? बारह नंबर क्वेश्चन है, ये रस है आपका शांत रस, ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट। नेक्स्ट देखते हैं, शांत रस का अस्थायी भाव क्या है? देखिए एक क्वेश्चन कई बार रिपीटेड है और जब हम एक क्वेश्चन को कई बार रिपीट हम भी करेंगे तो आपको डेफिनेटली फायदा होने वाला है, ठीक है। निर्वेद जो मैं आपको कह रहा हूँ, सबसे ज़्यादा अगर क्वेश्चन पूछा जाता है रस से तो पूछते हैं अस्थायी भाव, इसीलिए अस्थायी भाव आपको फिंगर टिप पे होना चाहिए और आपको बहुत सारे नंबर इसमें मिल जाएंगे, ठीक है। दो चार नंबर जो इसमें रहेंगे आराम से मिल जाएगा, इसमें इसमें बहुत मुश्किल नहीं होता है, तो रस बहुत आसान होता है। श्रृंगार रस का अस्थायी भाव क्या है? सबको पता है, रति। श्रृंगार रस का अस्थायी भाव रति। नेक्स्ट देखते हैं, विस्मय। विस्मय का अस्थायी भाव क्या है? देखिए अस्थायी भाव पे पूरा जो चैप्टर्स है ना वो डिपेंड करता है अस्थायी भाव पे, तो अगर, अगर आपको अस्थायी भाव पता है तो फिर आप करेक्ट कर जाएंगे। विस्मय मतलब आश्चर्य, विस्मय मतलब क्या? आश्चर्य। तो विस्मय अस्थायी भाव किस रस में होता है? तो अद्भुत रस, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं, किलक अरे मैं नेहु निहारूं, इन दांतों पर मोती वारूं, इस पंक्ति में कौन सा रस है? इस पे एक माँ अपने पुत्र के लिए कह रही है, तो मतलब यह एक प्रकार का कौन सा रस हो गया? हाँ, वात्सल्य रस, ठीक, ऑप्शन सी। उन्नीस नंबर, देखो इसका जवाब आप लोग comment में करेंगे, ठीक है। comment में इसका करना है आपका कौन सा रस है, ठीक है।
नेक्स्ट देखते हैं, सर्वश्रेष्ठ रस किसे माना जाता है? सर्वश्रेष्ठ रस किसे माना जाता है? श्रृंगार रस, ठीक है, श्रृंगार रस जो पहला रस है और इसको ही सर्वश्रेष्ठ रस माना जाता है। इसको रस राज कहते हैं। क्या कहते हैं? इसका एक और नाम है रस राज और इसको सर्वश्रेष्ठ रस माना जाता है। नेक्स्ट, कबीर बिहारी मुख्यतः किस रस के कवि हैं? कबीर, कवि बिहारी मुख्यतः किस रस के कवि हैं? श्रृंगार रस, करुण रस, भक्ति रस, वीर रस। तो बिहारी जी जो थे वे एक प्रकार के आपके श्रृंगार रस के कवि थे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, टा ठ ड ढ अ, टा ठ ड ढ वर्णों के प्रयोग का संबंध काव्य से किस गुण से है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आया हुआ है आपका बीएड एग्जामिनेशन में, तो इसको याद करना है आप लोग को। ये ऑज किस गुण से है? ऑज, ऑप्शन बी आपका करेक्ट है। नेक्स्ट देखते हैं, माधुर्य गुण का किस रस में प्रयोग होता है? गुण में प्रयोग होता है या रस में प्रयोग होता है? प्रयोग होता है आपका श्रृंगार रस में। नेक्स्ट देखते हैं, प्रिय पति वह मेरा दुख जल निधि डूबी का सहारा कहाँ है? इन पंक्तियों में कौन सा अस्थायी भाव दिख रहा है? कौन सा अस्थायी भाव दिख रहा है? देखिए, प्रिय पति वह मेरा प्राण, मतलब एक, एक पत्नी है, एक वाइफ है जो कि अपने पति के लिए दुख जाहिर कर रही, तो ऑब्वियसली से बात है शोक आपका इसमें आएगा, ठीक है। वो क्रोध व्यक्त नहीं कर रही है, अरति नहीं होगा, विस्मय नहीं होगा, आश्चर्य के भाव नहीं है, इसमें शोक भाव झलक रहा है इस मुहावरे में, ठीक है, इस पंक्ति में, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं, रस कितने प्रकार के होते हैं? माय डियर नौ होते हैं। भरत मुनि ने कितने माना है? भरत मुनि ने आठ माना है, और मान्यता कितनी की है? इलेवन की है, ठीक है। तीन चीज याद करना है, भरत मुनि ने आठ माना है। नॉर्मली रस कितने प्रकार के होते हैं तो आपको नौ करना है। मान लीजिए क्वेश्चन ऐसा चेंज किया जाता है कि रस कितने मान्यता है रस की, तो इलेवन, तीन क्वेश्चन बनता है यहां से। ऊधो मोहि व्रज बिसरत नाही, ऊधो मोहि ब्रज बिसरत नाही, हंस सुता की सुंदर कगरी और धुमरन की छाई। इन पंक्तियों में कौन सा रस है? श्रृंगार रस, वीर रस, हास्य रस, करुण रस। उनतीस नंबर का बहुत ही आसान और इजी क्वेश्चन था, और श्रृंगार रस इसका अस्थायी भाव इंपॉर्टेंट है, हर एक एग्जाम में ये क्वेश्चन रिपीट होता है, श्रृंगार रस। नेक्स्ट, हिंदी साहित्य का नौवां रस कौन सा है? हिंदी साहित्य का नौवां रस कौन सा है माय डियर फ्रेंड्स? शांत रस, ऑप्शन सी।
वीर रस का अस्थायी भाव बताना है। वीर रस का अस्थायी भाव कौन सा है? वीर रस का अस्थायी भाव है उत्साह, माय डियर, उत्साह, ठीक है। वीर रस का अस्थायी भाव उत्साह। 35 देखते हैं, किस रस को रसराज कहा जाता है? क्वेश्चन रिपीटेड है और ये क्वेश्चन रिपीट होगा और कई बार रिपीट होगा और आपको याद भी हो जाएगा इस तरीके से करते हुए कि रसराज श्रृंगार रस को बोलते हैं, ठीक है। जब एक क्वेश्चन आप कई बार करेंगे मेरे साथ तो आपको ऑब्वियसली सी बात है आपको याद हो जाएगी ये क्वेश्चन, ठीक है। और ये क्वेश्चन हर एग्जाम में रिपीट होता है क्योंकि क्वेश्चन कहाँ से बनेगा, रस इतने ही हैं, इतने क्वेश्चन बनते हैं और अगर आप 100 क्वेश्चन कर लेते हैं ना तो इट्स मोर देन इनफ हो जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, संचारी भाव की संख्या कितनी है? संचारी भाव की संख्या कितनी है? 33। तो अगर आप थ्योरी पढ़ेंगे तो आपको वहां पे मैंने एक्सप्लेन किया है, 33 भाव होते हैं संचारी भाव की संख्या 33 होती है, 33। आइए नेक्स्ट देखते हैं, भरत मुनि के रस सूत्र में निम्नलिखित में से किस उल्लेख, किसका उल्लेख नहीं किया गया है? क्योंकि आपको पता है भरत मुनि ने रसों की संख्या 8 मानी है, तो उसमें उन्होंने अस्थायी भाव जो ऑप्शन ए है इसका उल्लेख नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं, भरत मुनि के अनुसार रसों की संख्या कितनी है? 8, ठीक है, याद होना चाहिए आपको। किस रस तक, र, किस रस का अस्थायी भाव निर्वेद है? भक्ति, वात्सल्य, श्रृंगार, शांत रस। किसका है? शांत रस, ठीक, याद हो जाएगा, आप करेंगे कई बार रिपीट होते क्वेश्चन है। भरत के रस सूत्र में निम्नलिखित किसका उल्लेख नहीं है? देखिए सेम क्वेश्चंस बार बार रिपीट हो रहा है, इसलिए मैंने इसको सम्मिलित भी किया है। अस्थायी भाव ऑप्शन सी याद हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, जह तह मंजा मास रचिर लखी लखी परत भगारे जित जित छिटके हाड़ सेतु कहो कहो रतनारे। इस अवतरण में कौन सा रस मिल रहा है? देखिए वैसे तो ये मुश्किल होते हैं, लेकिन अगर इनको दो चार बार आप पढ़ते हैं, दो चार बार समझते हैं आसान से, तो आसान हो जाता है, ठीक है। क्योंकि कोई पंक्ति है दोहा तो वहाँ से अंडरस्टैंडिंग करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो इन क्वेश्चन को आपको बार बार रिपीट करना होता है, प्रैक्टिस करनी होती है, ठीक है। रौद्र रस का अस्थायी भाव क्या है? क्रोध। रौद्र रस का अस्थायी भाव क्या है? क्रोध। जो भाव मन में केवल अल्पकाल तक संचरण करके चले जाते हैं उन्हें क्या।
क्या कहा जाता है समय के लिए रहते हैं। नेक्स्ट शांत रस का अस्थायी भाव क्या है? शांत रस, निर्वेद। ऑप्शन बी रस का भाव क्या है? श्रृंगार रस का स्थायी भाव क्या है? देखिए वैसे तो माय डियर होता है रति, लेकिन ये क्वेश्चन जब आएगा ना तो बहुत बच्चे इसमें क्या होंगे, गड़बड़ कर जाएंगे, क्योंकि थोड़ा सा घुमा कर भेज दिया, क्वेश्चन घुमा कर दे दिया है। एक्चुअली रति का मतलब ही क्या होता है? रति इज इक्वल टू होता है प्रेम। रति मतलब क्या होता है? प्रेम। अगर आपको ये पता होगा ना श्रृंगार रस का मतलब क्या होता है, संयोग श्रृंगार, वियोग श्रृंगार, दो श्रृंगार होता है, श्रृंगार श्रृंगार रस भी दो होता है, संयोग श्रृंगार, वियोग श्रृंगार, ठीक है। तो प्रेम, श्रृंगार रस का मतलब ही है प्रेम, इसका स्थायी भाव आप प्रेम समझिए, ठीक है। जो एक नायक अपनी नायिका से करता है, एक प्रेमी अपने प्रेमिका से करता है, ठीक है, श्रृंगार रस। जुगुप्सा किस रस का अस्थायी भाव है? 50 क्वेश्चंस। जुगुप्सा किस रस का अस्थायी भाव है? आसान, अगर आपने याद किया है अस्थायी भाव तो आपके लिए क्वेश्चन आसान बन जाता है। ऑप्शन ए विभत्स। देख सकते हैं किस रस को रसराज कहते हैं? आई थिंक आपको ये क्वेश्चन अब याद हो गया होगा। आपसे कोई ड्रीम में भी पूछेगा, आपके सपनों में भी पूछेगा कि रसराज का एक और नाम बताइए, तो आप बताओगे श्रृंगार रस। और आपसे ये पूछता है श्रृंगार रस का एक और नाम बताइए, आप कहोगे रसराज। और किस रस को सर्वश्रेष्ठ माना गया है, तो श्रृंगार रस, ठीक है। इतने सारे क्वेश्चन, इतने सारे डाउट्स आई थिंक क्लियर हो गए होंगे। क्वेश्चन का सेशन कैसा लगा, क्वेश्चन कैसा लगा आपको कमेंट करना है, और कुछ एडवाइस, कुछ सलाह है तो वो भी कमेंट कर सकते हैं। एंड चैनल को पहली बार अगर आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना, क्योंकि बेल आइकन से क्या होगा, आपको latest update मिलेगा। लाइक शेयर ये आप लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। उम्मीद करते हैं आप लोग अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाएंगे। And thank you for watching this video. Next video फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद फ्रेंड्स।